आज हम आपके लेकर आए हैं तुला राशी फल 2020 का और दोस्तों आप बात करते हैं वित्त राशी फल की ये साल मिला जुला रहने वाला है इस साल आपके खर्चे बढ़ सकते हैं हलाकि मंगल का स्वराशी गत होना आपके लिए धन प्राप्ति के योग भी बना रहा है रुका हुआ धन आपको मिल सकता है सुख जोगिधाएं बढ़ सकती हैं धन का खर्चा भी हो सकता है वाहन खरिदने के योग भी बन रहे हैं यात्राओं में आपका पैसा खर्च हो सकता है 24 जन्वरी को शनी राशी परिवर्तन कर रहे हैं जिसके कारण 30 मार्च को ब्रहस्पती मकर राशी में प्रवेश कर रहे हैं जो की मई के लगबग मद्यों में शनी और गुरू के वक्री होने से खर्चों में बड़ोतरी के संकेत भी मिल रहे हैं इस समय हाथ थोड़ा कीच कर चले विशेशकर यात्रा के दोरान अनावश्यक खर्चे से बचे आपकी वित्तिय स्थिती के लिए संकेत है कि 30 जून को गुरू के धनू राशी में जाने पर भाग्य के लिए समय अच्छा रहेगा लाबिस्थान में दृष्टी होने से रुका हुआ धन मिलने के योग बन रहे हैं 13 सितंबर को गुरू के मारगी होने से कोई नई परियोजना में निवेश करने के योग भी आपके लिए बनेंगे फाइनेंस से सम्मदित मामलों में जल्दबाजी से बचे आपको स्वास्त पर खर्च का भी इस समय योग बन रहा है इसी समय केतू आपकी राशी से धन भाव में उच्छ में जा रहे हैं जो कि धन प्राप्ती के योग बना रहे हैं कुल मिलाकर तुला राशी वालों के लिए फैनेंस राशी फल 2020 आर्थिक सम्रुद्धी की भावनाएं जता रहा है.